नमस्कार दोस्तों, आशा रखता हूं कि आप और आपके परिवार वाले अपने घर पे स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आप लोगों का ट्वेल्थ स्टैंडर्ड खत्म हो गया है और अब आप लोग एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom के लिए जाने वाले हो। तो यहां पे आपके FY Bcom की जर्नी शुरू हो उससे पहले आपको एमएस यूनिवर्सिटी के बारे में, बीकॉम के बारे में, FY Bcom के बारे में सारी जानकारी का होना बहुत जरूरी है। तो इस स्पेशल सेशन में मैं आप लोगों को एमएस यूनिवर्सिटी के बीकॉम के बारे में जितनी भी जरूरी चीजें हैं जो कि आपको जानना जरूरी है वो सारी बताने वाला हूं। मैं हूं आपका दोस्त, आपका टीचर, आपका guide Bhavin shah from Sahas Institute of Commerce, your own personalized high-tech digital classes. तो दोस्तों, आज के इस सेशन को अपने कान और अपने आंख प्रॉपरली ओपन रख के अच्छे से देखना, क्योंकि सारी की सारी चीजें आपके माइंड में क्लियर होने वाली है। तो यहां पे सबसे पहले आपको यह जानना है कि एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom के लिए एडमिशन लेने में कौन-कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल है, मतलब कि एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom में कया स्टूडेंट्स एडमिशन लई सके छे। तो देखो, जो भी स्टूडेंट 10+2 यानी कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड पास है या क्लियर कह दिया है या फिर प्रमोट कर दिया गया है, तो वो सारे स्टूडेंट्स जिसका ट्वेल्थ पास है या ट्वेल्थ में प्रमोट कर दिया गया है, वो सारे के सारे स्टूडेंट एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom के लिए एडमिशन ले सकते हैं, चाहे वो आपने जीएसईबी से किया हो, सीबीएसई से किया हो या कोई भी इक्विवेलेंट बोर्ड से किया हो, आप सब एमएस यूनिवर्सिटी में एफवाई के लिए एलिजिबल होते हो। यहां पे ये आपकी जो ट्वेल्थ तक की जर्नी है, चाहे वो आपने गुजराती मीडियम से स्टडी किया हो, इंग्लिश मीडियम से, हिंदी मीडियम से या कोई भी मीडियम से आपने ट्वेल्थ कंप्लीट किया है, वो सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल है। यहां पे ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट या सिर्फ गुजराती मीडियम वाले स्टूडेंट ही एफवाई में एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और वडोदरा के तो सारे स्टूडेंट्स एडमिशन ले ही सकते हैं, उसके अलावा वडोदरा के बाहर के जो स्टूडेंट है वो भी एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom के लिए एडमिशन ले सकते हैं। और हर साल बहुत सारे स्टूडेंट्स एमएस यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए वडोदरा के भी बाहर की अलग-अलग सिटीज से आते हैं, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को जान के ये खुशी होगी कि जो हमारी एमएस यूनिवर्सिटी है वो गुजरात की बेस्ट टॉप रैंक्ड यूनिवर्सिटी है और इसीलिए अलग-अलग सिटी से भी लोग यहां पे एमएस यूनिवर्सिटी में बीकॉम की पढ़ाई करने के लिए आते हैं। अभी ये जो दूसरी इंफॉर्मेशन है दोस्तों, ये आप लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि एडमिशन प्रोसेस क्या होता है, एमएस यूनिवर्सिटी में एफवाई के एडमिशन के लिए हमें क्या करना होता है। तो यहां पे एडमिशन प्रोसेस में दो स्टेजेस होते हैं, जिसमें पहले स्टेज में आपको एक ऑनलाइन फॉर्म एप्लीकेशन सबमिट करवाना होता है, जिसमें ऑनलाइन फॉर्म की जो फीस होती है वो नॉर्मली वो तीन सौ रुपए की होती है, वो तीन सौ रुपए की फॉर्म फीस और उसके अलावा आपकी कुछ इंफॉर्मेशन मांगेंगे और कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे, उसकी सॉफ्ट कॉपी अपलोड करनी होगी। और इसके लिए पूरा प्रोसेस क्या करना होता है, किस तरह से हो सकता है, ये सारी इंफॉर्मेशन को मैंने एक दूसरे सेशन में प्रोवाइड किया है, तो आप उस सेशन को भी ध्यान से देखना। उसके अंदर मैं पूरा लाइव किस तरह से एमएस यूनिवर्सिटी के ऑनलाइन एप्लीकेशन को भरना है, किस तरह से डॉक्यूमेंट सबमिट करना है, सारी चीजें बहुत अच्छे से समझा रहा हूं और कोई भी स्टूडेंट उसको देख के आराम से ये प्रोसेस कर सकता है। उसके अलावा भी अगर आपको कंफ्यूजन है तो आप हमारे क्लासेस पे आके हमसे मिल सकते हो, हम भी आपको सपोर्ट करेंगे, या फिर हमारा जो एमएस यूनिवर्सिटी का FY Bcom का ग्रुप है, आप उस ग्रुप को ज्वाइन करें तो भी उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिल जाती है। और ये ग्रुप की जो लिंक है वो हमारी Sahas Smart Studies App की जो लिंक है वो यहाँ पे नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दी हुई है। तो पहला स्टेप ये है कि आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करना होगा, ये आप लोगों के लिए खास इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने कहा कि इसके लिए एक दूसरा सेपरेट सेशन है तो वो देखना है और उसको देखने के बाद ही फॉर्म फिलअप करना है। और दूसरा स्टेज है फाइनल एडमिशन, जिसमें आपको जो कॉलेज की फीस है वो पे करनी होगी और आपने जो डॉक्यूमेंट सबमिट करवाया है उसका वेरिफिकेशन होगा। तो ये दो स्टेजेस में यहां पे आपको एडमिशन का प्रोसेस करना है। तो ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। और आखिर में जो लास्ट वाला पार्ट है वो आप लोगों के लिए काफी यूजफुल है, तो ये पूरा सेशन देखना है। इसके बाद यहां पे एमएस यूनिवर्सिटी में FY Bcom के लिए आपको चार अलग-अलग बिल्डिंग है, मतलब एमएस यूनिवर्सिटी के ही पार्ट है चारों, पर ये चार प्लेस है, चार बिल्डिंग कहते हैं जहां पे एमएस यूनिवर्सिटी का FY Bcom चलता है। जिसमें पहली आती है मेन बिल्डिंग जो कि काला घोड़ा सर्कल के पास है, दूसरी आती है गर्ल्स बिल्डिंग जो कि निजामपुरा के पास है, तीसरी है यूनिट बिल्डिंग जो कि एमएस यूनिवर्सिटी का कैंपस है उसके अंदर है, और चौथी है पादरा बिल्डिंग जो कि पादरा के पास है। तो यहाँ पे चार बिल्डिंग है और चार में से आपको कहीं पे भी जो एलिजिबिलिटी होती है उसके हिसाब से एडमिशन मिलता है। अब आपको ये कंफ्यूजन नहीं रखना है कि सर यहाँ पे एडमिशन मिले तो अच्छा, यहाँ पे एडमिशन मिले तो अच्छा, यहाँ पे एडमिशन मिले तो अच्छा। हाँ, लड़के ये कह सकते हैं सर यहाँ पे गर्ल्स बिल्डिंग में एडमिशन मिले तो अच्छा नहीं रहेगा। पर यहाँ पे दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको कहीं पे भी एडमिशन मिले, आपकी जो स्टडी होती है वो सेम रहेगी, आपका जो सिलेबस होता है वो सेम रहेगा, पेपर, एग्जाम, चेकिंग, डिग्री की वैल्यू, सारी चीजें सेम रहती है। तो कहीं पे भी एडमिशन मिले कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, उसकी फीस जो है उसके अंदर माइनर माइनर से डिफरेंस है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपको ये चार में से कहीं पर भी एडमिशन मिल सकता है, पर ये एडमिशन आपको मिलेगा ये बात कंफर्म है।
अब यहाँ पे ये भी जान लो कि आपकी बीकॉम की पूरी जर्नी कैसी रहेगी एमएस यूनिवर्सिटी में। तो आपकी जो बीकॉम की जर्नी है वो तीन सालों की आपकी पूरी रहने वाली है। तीन साल के बाद में आप बीकॉम की डिग्री लेके बाहर निकलने वाले हो। और यहाँ पे ध्यान रखना, वो तीन साल में पहला है first year BCom, second year BCom, third year BCom. अब हर एक जो ईयर है उसके अंदर दो दो सेमेस्टर आपको पढ़ना है। मतलब फर्स्ट ईयर बीकॉम है उसके अंदर आपको आएगा सेमेस्टर वन एंड सेमेस्टर टू, दो सेमेस्टर FY Bcom के। उसी तरह से सेकंड ईयर बीकॉम में अगेन दो सेमेस्टर, ये थर्ड सेकंड के बाद थर्ड एंड फोर्थ ये आपको SYBcom में रहेगा। और आखिर में है थर्ड ईयर बीकॉम यानी कि TYBcom, जिसमें आपको सेमेस्टर फाइव और सेमेस्टर सिक्स की पढ़ाई करनी होगी और सेमेस्टर सिक्स आपका खत्म होगा, उसके बाद आपको एमएस यूनिवर्सिटी के बीकॉम की डिग्री मिल जाएगी। अब यहां पे ये एग्जाम पैटर्न क्या होती है उसको भी समझ लो, क्योंकि ये तो मेन चीज है, ये क्लियर होगी तो जाके हमें डिग्री मिलने वाली है। तो यहां पे हर एक सेमेस्टर में देखो, हमने आगे देखा कि टोटल छह सेमेस्टर आपको एमएस में पढ़ने होते हैं और ये हर एक सेमेस्टर के अंदर आपको दो दो एग्जाम आने वाली है। जैसे कि फॉर एग्जांपल सेमेस्टर वन है तो उसकी दो एग्जाम, इंटरनल एग्जाम और एक्सटर्नल एग्जाम। फिर ऐसे सेकंड सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में इंटरनल एक्सटर्नल, इंटरनल एक्सटर्नल ये रहेगा। इंटरनल एग्जाम थर्टी मार्क्स की होती है और एक्सटर्नल एग्जाम होती है सेवेंटी मार्क्स की, ठीक है। तो अगर हम एक ईयर की बात करें यानी कि FY Bcom की बात करें तो उसके अंदर दो semester, sem one sem two, semester one की दो एग्जाम, सेमेस्टर टू की दो एग्जाम, मतलब टोटल मिला के एक साल के अंदर आपको चार एग्जाम आएगी। और अगर पूरे बीकॉम की बात करें तो तीन साल होते हैं, एक साल में चार एग्जाम, ऐसे तीन year, first year, second year, third year, तो टोटल आपको ट्वेल्व एग्जाम आपके बीकॉम की जर्नी में आने वाली है। ये चीज को आप लोग अपने माइंड में फिट रखना। अब मैं आपको बता रहा हूं कि स्पेसिफिकली FY Bcom के फर्स्ट सेमेस्टर में आपको कौन-कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को आने वाले हैं। तो यहां पे आपको पहला एक सब्जेक्ट है अकाउंट, जो कि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। दूसरा आपका सब्जेक्ट रहेगा स्टैटिस्टिक्स, ये भी प्रैक्टिकल है। तो ये दो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं। और इसके अलावा के जो चार है वो थियोरी सब्जेक्ट है, जिसमें ये है FEC यानी कि fundamental of English and communication, या उसको FLC fundamental of language and communication भी कहा जाता है। उसके अलावा है SPB यानी कि structure and process of business, then EET यानी कि elements of economic theory, and last is IES Indian economy structure. ये छह सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, जिसमें से दो प्रैक्टिकल है और चार थियोरेटिकल सब्जेक्ट है। और ये सभी सब्जेक्ट का आपको बेस्ट हाईटेक Conceptual एजुकेशन लेना है with fun enjoyment knowledge at lowest fees, तो आप आज ही Sahas Institute का कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा जो MS university FY BCom का ग्रुप है हमारे क्लास का, आप उसको ज्वाइन करें, which is open for all the students, जिसमें आपको सारी इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स है, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी जो दो ऑफिसेस है, दो क्लास है, एक कारेलीबाग के पास है संगम क्रॉस रोड पे और दूसरा वाघोडिया रोड पे, तो वहां पे भी आप हमें मिलने के लिए आ सकते हो। या हमारी जो यूट्यूब चैनल है Sahas Institute ऑफ कॉमर्स, उसके ऊपर हमने बहुत सारे वीडियो सेशंस FY, SY, TY सबके रखे हैं, तो आप जाके देख सकते हो ताकि आपको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पता चले। और अगर आपको अच्छा लगता है और आपको और एक्सेलेंट एजुकेशन एक्सपीरियंस करना है, देखना है, तो Google Play Store पे Sahas Smart Studies App को डाउनलोड कर दे, उसमें अपना अकाउंट फ्री में क्रिएट कर दे, जिसमें FYBCom के बहुत सारे सेशंस मैंने फ्री में डेमो सेशंस के तौर पे रखे हैं, तो आप वो सारी चीजों को देखें ताकि आपको पता चले कि बेस्ट हाईटेक एजुकेशन कैसा होता है। और इसी तरह की और इंपॉर्टेंट अपडेट्स और एजुकेशन, चाहे वो इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स हो, F Y S Y T Y B com, C A या सी एस के कोई भी लेवल के लिए आप या आपके कोई भी फ्रेंड्स या भाई बहन एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो सबको रेकमेंड करो कि वो आज ही Google Play Store पे जाके Sahas Smart Studies App को डाउनलोड करें, जहां पे LOWEST FEES पे एक्स्ट्राऑर्डिनरी एजुकेशनल फीचर्स मिलते हैं, जिससे कि आपका नॉलेज, रिजल्ट और करियर तीनों ही टेरिफिक लेवल पे बढ़ सके। और दोस्तों, आप सब लोग हमेशा ऐसे ही मुस्कुराते रहे, सीखते रहे, आगे बढ़ते रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद।